कुछ इस तरह लिखा था कभी वो सफर की बात करता है कभी मन्जिल के कि वो जब भी मिलता है कभी सफर की बात करता है कभी मन्जिल के और मैं पागल देख उसका चेहरा उसके चेहरे से नजर नहीं अटा पाती बरदास्त की हद पार कर चुका हूँ मैं जाना ठहरना मेरे दिल तक नहीं पहुँचता वो मुझे पराया सा लगता है इतनी बेकदरी कर रहा है मेरी इश्क में बड़ा सताया लगता है वो मुझे पराया लगता है इतनी बेकदरी कर रहा है मेरी इश्क में बड़ा सताया लगता है कहता है जान दे देगा मेरे लिए लगता है वो किसी और पे जान लुटाया लगता है हाँ वो मुझे पराया लगता है वो क्या चाता है पढ़ लेती हूँ उसकी आखो से वो क्या चाता है पड़ लेती हूँ उसकी आखों से, यार समझ नहीं आता, वो मुझे ठोकरों का समझाया लगता है काश कोई कफन का इंतजाम करे, काश कोई कफन का इंतजाम कर दे, रह सकूँ सुकू से जहां दफन के लिए कोई ऐसी जमी मेरे नाम कर दे कहां बाकी कोई शौक रह गया है, वो शक्स आखों से आसू बन बै गया है, दाना पानी उतरता नहीं गले से अब, ये कैसा सितम बन, वो मुझे पे डह गया है जिन्दगी मुझे दोजक सी लगती है, बैठी हूँ चुपचाप, ये सांसे फना लगती है, आशनाई चाहत खत्म हुई उनकी, वो वफा जो मुझे अपनी लगती थी, हकिकत में न जाने वो कितनों की अपनी लगती है, मुझे उसकी आखे दर्बान दिखाई पड़ती है, जब तक ना घर वापसी हो मेरी मेरी मा की नजरे दर्वाजे से नहीं हटती, कुछ मैंने लिखा था, कई ऐसे लोगों से पाला पड़ा, मेरी डाइरेक्टर टाइप के जो लोग होते हैं, शोज करती थी मैं, तो उस टाइम पे कुछ ऐसा हुआ, तो मैंने उनके उपर लिखा था, पल भर में उजाड देना मासूम चहरे की हसी सही है क्या, उड़ते पंची को देख उसके पंख काड़ देना सही है क्या, कौन सी दुश्मनी का बदला लेते हो तुम, रुला की ओरों को उनके खाब छीन लेना सही है क्या, चाहते हो मिटाना क्यूं काजल सपन के, चाहते हो खीचना क्यूं आचल बदन से, सपनों के जो शर्म ना कीमत तुमने मांगी है मुझ से, खुद के सुकूं के लिए इतना गिर जाना सही है क्या, कदम एक-एक चल बनाई राहे हमने, उनमें कांटे बचाना सही है क्या, लिया जन्म तुमने इंसां के रूप में तो हैवान बन जाना सही है क्या, कौन सी दुश्मनी का बदला लेते हो तुम हमसे, रुला के हमें हमारे ख्वाब छीन लेना सही है क्या ना नींद हासिल है ना ख्वाब बचा है कोई के ना नींद हासिल है ना ख्वाब बचा है कोई अंजाम दें तो कैसे दें किसी नए सफर को हम मुदावा कर दे मेरे गम का यार मुदावा कर दे मेरे गम का यार तेरा रकीब से मिलना मुझे मुझे जफा लगता है ये कलाकारों के लिए है क्या काम करता है जीते जी जरीए उसके क्या काम करता है जीते जी जरीए उसके बड़ी बेकदरी जिलती है गर मर जाए कोई कलाकार तब अच्छा कलाकार था कहकर बड़ी वावा मिलती है ये जो मुझे बेचारी समझ मेरे नाईब बने फिरते हैं कोई पूछे उनसे ये सिलसिला कब तक जारी रहने वाला है अब तो इलत हो गई है उनकी मुझे बेवजा कसूरवार कहने की एक वक्त था जब वो मेरे गलती भी अपने सर लिया करता था जूट का एक हसीन सच ये भी है दोस्त के भले ही देर से बरबाद करे मगर करता जरूर है रोज डे पे मैंने कुछ लिखा था याद नहीं आ रहा यार ये किसकी निशानी है याद नहीं आ रहा यार ये किसकी निशानी है ये फूल जो किताबों में रखे थे ये मैंने कब रखे तेरे प्यार की तरह आज ये मोसम दिख रहा है तेरे प्यार की तरह आज ये मौसम दिख रहा है पास तो सब भला भला है दूर सब धुआ धुआ है ए मौत तु मुझे तक पहुँच क्यों नहीं जाती मुझे सुकू क्यों नहीं दे जाती मैंने ऐसा क्या विगाड़ा है तेरा क्या दुश्मनी है तेरी मुझसे तु मेरे पास क्यों नहीं आती तु मुझे साथ क्यों नहीं ले जाती उसे याद रखना अब आसा नहीं मैं उसे भूल जाओं यही दुआ करता हूँ जान जा रही है उसकी याद आने पर मेरी या खुदा निकाल उसे अपनी एजिस्त रिहा कर मुझे उल्फते इतनी या मुझसे बरदास नहीं होती दर्णे बादा वो पल के जिन में मोहबत जवान होती है वो पल के जिन में मोहबत जवान होती है उस एक पल का तुझे इंतजार है के नहीं दबा दबा सा सहीं दिल में प्यार है के नहीं जुकी जुकी सी नजर झाल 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 झाल